ई श्रम कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, e shram card आपको जो है कैसे बनेगा, जो कि uan card इसमें बोला जा रहा है। इसका पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसीजर बताएंगे कि आपको ऑनलाइन के माध्यम से आपको कैसे बनेगा और सीएससी वीएलई को आपको कितना कमीशन इसमें दिया जाएगा और कौन कौन से लोग जो कि इसको बनवा सकते हैं और कितना जो कि ये फायदा है और कितना इस कार्ड से बनवाने के बाद आपको नुकसान है। सारा प्रक्रिया आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो मेरा नाम Raj Sharma और आप देख रहे हैं Raj World, no tension no BP. तो चलिए शुरू करते हैं। श्रम कार्ड बनाने के लिए इसका लिंक मैंने जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। जो आपको यहाँ पे अपना सीएससी आईडी डाली और पासवर्ड और कैप्चा को डालकर यहाँ पे आपको साइन इन पर क्लिक करना है। फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे यस और क्रिएट का ऑप्शन आएगा और नो का तो आपको यहाँ पे यस कर लेना है। अब यहाँ पे आपका जो कि आईडी लॉगिन हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो कि नाम लिखेगा, उसके बाद आपका सीएससी आईडी लिखेगा, जो ईमेल आईडी होगा यहाँ पे लिख देगा और आपका स्टेट लिख देगा। या जैसे आप होम पेज में आइएगा सीएससी का तो नीचे की तरफ आइएगा और आपको यहाँ पे देखने को आ जाएगा डायरेक्ट NDUW registration, तो इसी पर जो कि आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद व्यू जो कि प्रोडक्ट यहाँ पे लिखा हो इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद रजिस्ट्रेशन थ्रू सीएससी लिखा हुआ है, डिजिटल सेवा, इस पर आपको फिर से क्लिक करना है। और आप डायरेक्ट यहाँ पे करिएगा तो नॉर्मल आपका होने लगेगा बिना सीएससी का, तो फिर आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आ जाएगा। क्लिक करने के बाद आपका सीएससी देखने को आ जाएगा, सब कुछ आपको एक जितना भी होगा। और यहाँ पे आपको यूं रजिस्टर लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। तब अपना जो कि इसमें फिलअप पूर्ण रूप से आप कर सकते हैं। आपको बीस रुपया तक आपको इसमें कमीशन सीएससी के तरफ से मिलेगा अगर सीएससी के थ्रू आप बनाते हैं। अब यहाँ पे जो कि जो आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे लिख लेना है और जो आपको कैप्चा दिखाई दे रहा है कैप्चा आपको यहाँ पर लिख लेना है। आपका जो कि है ईपीएफओ का ऑर्गेनाइजेशन आपको नहीं होना चाहिए, तो आपको यहाँ पर नो ऑलरेडी रखना है। जैसे ईपीएफओ के द्वारा एक कार्ड आपको बनाया जाता है, ये पैसा आपके कंपनी के थ्रू या आपका जो कि सैलरी के अनुसार से ये पैसा पीएफ का कटता है और आपको सरकार के तरफ से भी आपका पीएफ के पैसे में कुछ जोड़ कर सरकार पैसा देती है। अगर आपका पीएफ अकाउंट होगा तो आपको जो कि इस कार्ड के बनाने के लिए लायक नहीं है, आपका ये कार्ड नहीं बनेगा। साथ में आपका जो ईएसआई कार्ड होता है, जैसे आपका इलाज के लिए आपका खुद का कार्ड बनवाए होंगे, अगर उस कार्ड पर और भी फैमिली मेंबर का भी नाम आपने जुड़वा लिया होगा तो जितने भी फैमिली मेंबर से आप बिलोंग करते हैं वो आदमी, उनका ईएसआई कार्ड पर उनका नाम होगा या जो कि आप पर वो आश्रित होंगे, ईएसआई कार्ड के थ्रू अपना इलाज करवा सकते हैं, तो उनका भी जो कि एक कार्ड यहाँ पे नहीं बनेगा सरकार के कहने के मुताबिक। बहुत लोग ये भी बोलेगा कि मेरे पास पीएफ अकाउंट भी है और ईएसआई कार्ड भी है और हमने जो किया इस कार्ड को बना लिया है। जिस दिन इसका वेरिफिकेशन होगा तो हो सकता है आपका कार्ड यहाँ पे डीएक्टिवेट कर दिया जाए। तो मैं दूसरा एक वीडियो बनाकर बता दिया हूँ कि कौन कौन से लोगों को जो कि e shram card यहाँ पे बनाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए। अब इस मोबाइल पर आपको एक ओटीपी भेज दिया गया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे लिख लेना है। ओटीपी लिखने के बाद यहाँ पे सबमिट बटन, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो आपका आधार कार्ड का जो नंबर है वो आपको आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद जो कि आप तीन तरीका से इनका जो कि आधार को ऑथेंटिकेट आप करा सकते हैं।
फर्स्ट में जो कि आप फिंगरप्रिंट के द्वारा करा सकते हैं, उसके बाद आपके पास आइरिस डिवाइस होगा उससे करा सकते हैं, या आपका आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उसके द्वारा भी आप यहाँ पे करा सकते हैं। यहाँ पे आप सीएससी के द्वारा करते हैं तो आपको फिंगरप्रिंट पर क्लिक करके आधार में बिना मोबाइल जुड़े हुए आदमी का भी श्रम कार्ड आप बनवा सकते हैं। लेकिन इसका कभी सर्वर सही रहता है तो आपको बन जाता है, नहीं तो फिर से आपको जो आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा होता है उस पर ओटीपी मांगने लगता है, तो अपना उसमें देख लीजिएगा। तो हम जो कि इनको डायरेक्ट जो कि आरिस डिवाइस यहाँ पे फिंगरप्रिंट के द्वारा कर रहे हैं, या आपको ओटीपी से करना होगा तो क्लिक करिएगा, उसके बाद कैप्चा डालकर आप यहाँ पे सबमिट करिएगा, इनके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, आधार इनका ऑथेंटिकेट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे जो कि फिंगरप्रिंट सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद कैप्चर लिखा हुआ है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। मेरे डिवाइस का जो कि लाइट यहाँ पे जल चुका है और कैप्चर यहाँ पे जो कि सक्सेस हो गया है, जो कि यहाँ पे ओके बटन इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे सबमिट बटन इस पर आपको क्लिक करना है। कभी कभार आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट के द्वारा ओटीपी नहीं आएगा तो आपको जो आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उसको यहाँ पे जैसे ओटीपी सिलेक्ट करिएगा तो आपके मोबाइल पर ओटीपी चला जाएगा। तो चलिए मैं ओटीपी को यहाँ पे लिख लेता हूँ। अगर आपका ओटीपी नहीं जाता है तो रिसेंट पर क्लिक करके ओटीपी दोबारा से मंगवा सकते हैं। अब यहाँ पे वैलिडेट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए। जो आपका आधार कार्ड का डिटेल्स होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आधार कार्ड पर फोटो होगा, उनका नाम, पता, डेट ऑफ बर्थ, जितना भी कुछ होगा सारे जो कि ये यहाँ पे डाटा आपको फैच कर लेगा। और यहाँ पे सबसे मुख्य बात आपको ये देखने को मिलेगा कि आपका जो कि बैंक आधार आपका सीडिंग स्टेटस जो कि एक्टिव है, यानी आपका जो कि है आधार के द्वारा एनपीसीआई के सर्वर के साथ आपका एनपीसीआई लिंक है। इसमें किसी भी तरीका का सब्सिडी वगैरह वगैरह जो चाहिए आपके खाते तक आ जाएगा, इसमें किसी भी तरीका का फॉल्ट नहीं है। जैसे यहाँ पे किस बैंक से इनका जो कि एनपीसीआई है उसका नाम आपको यहाँ पे देखने, उसके बाद यहाँ पे एग्री का एक टिक बटन है, इस पर टिक करिए और यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू अदर डिटेल्स लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अपना पर्सनल डिटेल्स को यहाँ पे फिलअप करिए। तो यहाँ पे एक मोबाइल नंबर एक ऑलरेडी पहले से है, आप इमरजेंसी के लिए डाल भी सकते हैं, इसको नहीं भी डाल सकते हैं, आप पर निर्भर करता है। ईमेल आईडी भी है, आपको मर्जी करे तो डालिए, वरना इसको खाली छोड़िए। यहाँ पे मेटा स्टेटस में आपको जो कि अनमैरिड आदमी है तो मैं यहाँ पे नेवर जो कि मैरिड यहाँ पे कर दिया हूँ, और आदमी शादीशुदा है तो यहाँ पे मैरिड आपका जो कि सिलेक्ट कर सकते हैं। उनका फादर्स का जो नाम होगा आपको यहाँ पे लिख लीजिए, उनका कैटेगरी कौन सा है, कौन सा जाति है, उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, वो मैं सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको जो होता है कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। ये कोई मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आपके पास हो तो जरूर अपलोड करिए, अगर नहीं है तभी आपका काम चल जाएगा। और यहाँ पे जनरल करते हैं तो जनरल में किसी भी तरीका का आपको कोई जाति प्रमाण पत्र इसमें नहीं देना होता है, और आप एससी करिएगा तभी देना है और एससी करिएगा तभी देना है। तो मैं आपको भी सिलेक्ट करके ये जो होता है आपको प्रमाण पत्र पीडीएफ में हो, पीएनजी में हो, जेपीजी में हो, आपको एक एमबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैं चूज फाइल पर क्लिक कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ पे जो कि मेरा कास्ट का जो पीडीएफ है आ चुका है।
आपका ब्लड ग्रुप पता है तो अपने ब्लड ग्रुप को यहाँ पर सिलेक्ट करिए, अगर नहीं पता है तो इसको खाली आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर डिफरेंटिएबल लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पर मैक्सिमम लोग को नो ही सिलेक्ट करना है। इसका मतलब होता है अलग रूप से किसी तरीका का आप सक्षम है तो आपको यस और नो पर टिक करना है। तो मैं यहाँ पर नो पर टिक कर लेता हूँ। और नॉमिनी डिटेल्स ये कोई भरना जरूरी नहीं है, लेकिन जो कि आप सही तरीका से फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आपको इसको जरूर फिलअप करें, क्योंकि इसमें दो लाख का जो बीमा कवर है, अगर आपको किसी कारणवश आपका मृत्यु हो जाता है तो उसमें दो लाख रुपए का बीमा कवर जो नॉमिनी का डिटेल्स दिया जाएगा उसको यहाँ पे सौंपने की प्रक्रिया जारी किया जाएगा। अगर आप नॉमिनी डिटेल्स भरना चाहते हैं तो आपको इसमें जिस लेवल में उनका नाम लिखिए, उनका जेंडर लिख लीजिए, आपका रिलेशन किस लेवल का है उसको सिलेक्ट कर लीजिए और आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालकर सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। अगर आप नहीं भरना चाहते हैं तो नो आपको रख देना है, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको होम स्टेट का ऑप्शन आता है, तो इस पर आपको जो कि जिस लेवल का आपका होम स्टेट होगा, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद करंट एड्रेस आपको लिखना है, जैसे हाउस नंबर, लोकेलिटी, आपको स्टेट, डिस्ट्रिक्ट जिस लेवल में होगा। जैसे मैं स्टेट यहाँ पर दोबारा सेलेक्ट कर लेता हूँ, उस स्टेट में हमारा जो कि है कौन सा डिस्ट्रिक्ट है उसको सिलेक्ट करता हूँ। उस गोपालगंज में मेरा कौन सा जो कि है ब्लॉक है, तहसील है, उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसका एरिया जो पिन कोड होगा मैं उसको लिख लेता हूँ। जैसे हाउस नंबर में अपना जगह पिताजी का नाम लिख लीजिएगा कि आपको किसी भी तरीका का आपको कार्ड भी डिलीवर अगले टाइम तक किया जाए तो आपको जो कि घर तक आने में प्रॉब्लम नहीं। अब यहाँ पे आता है आपको करंट लोकेशन, जो किस जगह पर कितनों दिनों से आप रह रहे हैं। यहाँ पे इनका जो कि जन्म ही हुआ है तो इनका जिस लेवल में इनका डेट ऑफ बर्थ के अनुसार मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मिग्रेंट वर्कर का ऑप्शन आता है, तो जैसे आप यहाँ पे यस करेंगे तो आपको रीजन बताना होगा किस लेवल से रीजन के अनुसार आप जो कि है आप मिग्रेंट वर्कर हैं। तो यहाँ पे जो कि मैक्सिमम लोगों का नो ही सिलेक्ट करना है। अगर यहाँ पे परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आपको यहाँ पे टिक लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपका जिस लेवल में पढ़ाई होगा उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। अब बोलिएगा यहाँ पे जो कि हाई लेवल के एजुकेशन हमको मजबूरी है इस वीडियो को बनाना, क्योंकि मेरे पास जो कि डाटा नहीं है और बहुत लोग जो कि कमेंट कर रहा है कि सर बहुत लोग वीडियो बना दिया, आप क्यों नहीं वीडियो बनाए। इस कार्ड को बनाना एक मजबूरी है और साथ में आपको जो कि नॉलेज देना मेरा भी खुद का मजबूरी है। सरकार जो किस प्रकार का कार्ड आपको लॉन्च कर देती है, कोई नहीं इसके बारे में सोचता है, ना सही तरीका से कोई आपको नॉलेज देता है। बशर्ते आप बनाते जाइए। साइबर कैफे का एक अलग आमदनी हो जाता है और सरकार का एक अलग आमदनी हो जाता है। इसमें जिस आदमी का कार्ड बन रहा है उसके लिए कितना नुकसान है वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे एजुकेशन पहले सेलेक्ट करिएगा। एजुकेशन जो कि है सर्टिफिकेट पर आपको ब्राउज करके जो कि जो आपके पास सर्टिफिकेट होगा लास्ट का वो आपको यहाँ पे डाल दिया, जैसे मैं यहाँ पे डाल दिया हूँ। ये जो कि सर्टिफिकेट आप पीडीएफ जेपीजी में डाल सकते हैं। मैक्सिमम साइज आपका एक एमबी का होना चाहिए।
उसके बाद मंथली जो आपका इनकम कितना है तो यहाँ पे जो कि जिस लेवल में होगा आप यहाँ पे डाल लीजिए। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो दस हजार से बिलो जो कि आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। इनकम सर्टिफिकेट आपके पास होगा तो डालिए, अगर नहीं है तो भी इसमें आपका काम हो जाएगा। या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आपका इसमें नहीं होगा, उसका कागजात तो अभी आपका काम हो जाएगा। तो मेरे पास था तो मैं यहाँ पे जो कि अपलोड कर दिया। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे बारी आता है ऑक्यूपेशनल एंड जो कि स्किल। तो ये आपको जो है कोड कैसे मिलेगा, तो यहाँ पे प्राइमरी जो ऑक्यूपेशन लिखा हुआ है, click here view to code list लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आप जो कि किस लेवल का आपका कोड यहाँ पे लिखा हुआ है वो आपको कोड लिखना है। जैसे व्यवसाय का नाम आपका क्या है, आप किस प्रकार का व्यवसाय है उसका कोड आपको यहाँ पे दिया गया है। क्षेत्र का आपको किस लेवल का है तो आपको इसमें दिया गया है, और इसी चीज को कन्वर्ट करके आपको यहाँ पे अंग्रेजी में लिखा गया है। तो यहाँ पीछे भी आप अनुमान लगवा सकते हैं कि आप किस किस किसान के लिए, किस किस आदमी के लिए जो कि है इस कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं, किसको जो कि है आवेदन करके कार्ड बनाकर उसको फंसा सकते हैं। सारा जो कि आपको यहाँ पे डीपली में दिया गया है। जैसे मेरा सबसे नीचे में दिया गया है लकड़ी बनाने का संयंत्र आपको संचालक, इस पर मैं इसको कॉपी करता हूँ तो आपको यहाँ पे नहीं लेगा। बहुत लोग कॉपी कर लेगा और चाहेगा कि यहाँ से मैं पेस्ट कर दूं तो नहीं लेगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। कॉपी कर लिया, फिर मैं यहाँ पे आकर इसको डायरेक्ट पेस्ट करता हूँ तो ऑटोमेटिक जो कि आगे नहीं लेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे आप यहाँ पे वुड प्रोसेसिंग लिखेंगे तो आपका यहाँ पे जो कि ऑटोमेटिकली ले लेगा। जैसे मैंने यहाँ पे लिख लिया wood processing and plant operators, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद इसके लिए आपके पास एक्सपीरियंस कितना है, तो मैं दादा पर दादा जो कि मेरा पापा जी यही सब किए हैं। आपका वर्कर का जो उम्र होता है अठारह के बाद ही जो कि आप काम कर सकते हैं। तो मेरा उम्र यहाँ पर सत्ताईस साल है, तो यहाँ पे नौ साल का मेरे पास एक्सपीरियंस है लकड़ी का, मैं यहाँ पे डाल दिया। सेकेंडरी भी ऑक्यूपेशन जो कि आप इसमें डाल सकते हैं, ये आप पर निर्भर करते हैं, डालिएगा तभी आपका श्रम कार्ड बनेगा, नहीं डालेगा तभी आपका ई श्रम कार्ड बन जाएगा। उसके बाद ऑक्यूपेशन का जो सर्टिफिकेट है आपके पास होगा तो डालिए, अगर नहीं है तो उसको भी आप छोड़ सकते हैं। जिसमें आपको साइज भी दिया गया है पीडीएफ और जेपीजी में एक एमबी से ज्यादा आपका नहीं होना चाहिए। इसके बाद how do your जो कि इसमें स्किल लिखा हुआ है, अगर आपके पास किसी भी तरह का सर्टिफिकेट का ट्रेनिंग है, आपके पास वोकेशनल जो कोर्स किए होंगे तो उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। या आपको जो किसी भी तरीका का कोर्स करके उसको आगे भी अपडेट किए हुए, अपग्रेड किए हुए हैं अपने पढ़ाई में, जो कि जिस लेवल में आपके पास एक्सपीरियंस है जिस काम का, तो उसका भी जो कि यहाँ पर अपग्रेडेशन इसमें लगा सकते हैं। अगर नहीं है तो इसको भी खाली छोड़िए। सेव एंड कंटिन्यू लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे आता है बैंक सीडिंग, जो कि आधार तो यहाँ पे बिल्कुल यस है, यानी आपका अकाउंट जो कि है एनपीसीआई के सर्वर के साथ आपका लिंक है, कोई भी सब्सिडी वगैरह वगैरह होगा, या आपको जो ये कार्ड बन रहा है जो आपको ई श्रम कार्ड, जैसे एक साल तक सरकार आपको प्रीमियम इसमें फ्री कर रही है, लेकिन दूसरे साल से आपको तीन सौ कुछ रुपए का चालान आपके अकाउंट से हर साल आपको काटा जाएगा।
ये जब बात किसी कस्टमर को आप बता दीजिएगा सही तरीका से, तो हम 100% गारंटी बोलते हैं कि वो आदमी ई श्रम कार्ड नहीं बनाएगा। जैसे आपका सीएससी का डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जो होते हैं वो भी आपको ये बात नहीं बताएंगे। आप इस मीटिंग को ज्वाइन करिए, यहाँ पे ई श्रम कार्ड के लिए नया पोर्टल आपको लॉन्च किया गया है, लिंक दिया गया है, इतना आदमी को जो कि श्रम कार्ड बनाइए, 43 करोड़ आदमी का असंगठित क्षेत्र में जो काम कर रहे हैं उनको कार्ड बनाइए। तो अगर एक कार्ड बनाने के साथ साथ पैसा का भी जिक्र उसमें कर दिया जाए, 99% आदमी है जो कि वो कार्ड नहीं बनवाएगा, क्योंकि सरकार जो कि है इस मजदूर से वो पैसा ले रही है, बशर्ते आपको सालाना ले वो अलग बात है। तो 300 कुछ रुपए हर साल आपके अकाउंट से कटेगा। बहुत लोग जो कि ऐसे तरीके का भद्दे कमेंट भी करेंगे कि हम यहाँ पे अकाउंट ही अपना बंद करा देंगे तो कहाँ से काट लेगा। तो यहाँ पे जो अकाउंट आपका एनपीसीआई से लिंक होगा उसी अकाउंट से आपको पैसा काट लेगा। अगर मैं यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक के अकाउंट में बंद कर दूं कॉल करके, तो जो मेरा दूसरा अकाउंट होगा जो एनपीसीआई से लिंक होगा, तो उस अकाउंट से जो कि पैसा काटना यहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कि आपको जिस लेवल में आपका इसमें लिंक होगा उसका बैंक का नाम आपको आ जाएगा। अगर आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देता है तो आपको यहाँ पे यस करके उसको सीडिंग आप जुड़वा सकते हैं, उस दूसरे अकाउंट को भी आप इसमें दे सकते हैं। अगर इस अकाउंट से आप पैसा अपना नहीं कटवाना चाहते हैं, जैसे मेरे पास पंजाब नेशनल बैंक का खाता है, सेंट्रल का खाता है, स्टेट का खाता है, एक्सिस का खाता है, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक का खाता है, तो किसी दूसरे अकाउंट से आप जो कि ये पैसा ही कटवाना चाहते हैं, 300 कुछ रुपया हर साल आपके जो कार्ड के बदौलत आपको बीमा कवर किया जाएगा, 2 लाख रुपए तक ऑन टाइम आपका मृत्यु हो जाता है और आप अपाहिज हो जाते हो तो 1 लाख रुपए इसमें दिया जाता है। तो दूसरा भी अकाउंट का डिटेल्स आप यहाँ पे दे सकते हैं, तो हमको दूसरा देने की जरूरत नहीं है, हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ये वीडियो मजबूरन बना रहे हैं, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि हम जो कि किसी भी आदमी को डायरेक्ट जो कि है ई श्रम कार्ड हम नहीं बना पाएंगे। अभी भी एक भी आदमी के मैं नहीं बनाया हूं। जैसे मैं ये बात बोलता हूं कि 300 कुछ रुपए आपके हर साल आपके अकाउंट से काटा जाएगा, वो बोलता है छोड़ दीजिए हमको नहीं बनवाना है। तो यहाँ पे जो कि मैं नो पर टिक रखने देता हूं, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है और पूरा जो रिकॉर्ड होगा आपको यहाँ पे खुल के आ जाएगा। जिस लेवल में अपना पूरा डिटेल्स आप देखना चाहते हैं, स्क्रॉल को नीचे करके पूरा डिटेल्स आप इसमें देख सकते हैं। हमारे सोच के अनुसार किसी को धोखा देकर पैसा कमाना नहीं है, क्योंकि सीएससी आपको मात्र 20 रुपया कमीशन देगी। जब उस कस्टमर के अकाउंट से जब 300 कुछ रुपए का आपको चालान कटेगा हर साल, तो उनको जो कि आपको बार बार वो आदमी बोलेगा कि मेरे को बर्बाद कर दिए, आपको ये कर दिए, हमको ये कार्ड नहीं बनवाना था, आप हमारा बनवा दिए। पहले उस कस्टमर को आप बता दीजिए। चलिए अपने हिसाब से जो कि ये देख लेना है, सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे आ जाएगा। प्रिंट आप देना चाहते हो उस कस्टमर को डायरेक्ट यहाँ से भी प्रिंट जो फॉर्म भरे उसको आप दे सकते हैं। कार्ड अभी आपका नहीं बना हुआ है। और सबसे नीचे की तरफ आइएगा, जैसे आप यहाँ पे स्क्रॉल के नीचे करके और यहाँ पे आपको आता है टिक करने का, तो आपको इसमें टिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है।
अब जो कि मोबाइल पर एसएमएस के द्वारा यूएन नंबर जो होगा, जो कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर भी देखने को आएगा, वो आपको मोबाइल नंबर पर भी आपको इसमें भेज दिया गया है। जैसे फर्स्ट वाला कार्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट में, जैसे पीछे वाला साइड आप इस प्रकार इसमें देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड जो कि uan card लिखा हुआ है इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा uan card जो कि है डाउनलोड होने के लिए रेडी हो गया। ओके बटन करेंगे तो जो कि मेरा डाउनलोड यहाँ पे हो जाएगा। जैसे ये जो कि सारा काम हमने फायरफॉक्स का जो ब्राउजर है उससे मैंने यहाँ पे किया हुआ है। और सबसे नीचे यहाँ पे आता है बैक टू सीएससी अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है।
जिस तरीका से आपका यूनिक कार्ड जो होता है, जो आधार कार्ड का जो नंबर आपको बारह डिजिट का आपको सभी आदमी को मिला हुआ है, जितना आदमी का लेबर रजिस्ट्रेशन इसमें किया जाएगा सभी को एक यूनिक नंबर इसमें दिया जाएगा। आने वाले दिन में इससे जो कि कुछ आपको लाभ मिल सकता है, क्योंकि सारा जो कि है आपको सरकारी स्थल के जैसा आधार को क्रिएट कराकर इसको डाटा आपको लिया जा रहा है। पूरे भारत में इस कार्ड को बनाया जा रहा है। जैसे आपको बिहार का बात करें तो इसमें श्रम संसाधन विभाग की तरफ से एक रजिस्ट्रेशन भी किया गया था, हम आपको पहले भी बता चुके हैं उसमें इसमें किसी भी तरीका का किसी को फायदा नहीं होने वाला है। दोस्तों जो आदमी हमसे लगातार जुड़ा हुआ है उसको खुद ब खुद पता चल जाता है कि किस लेवल में आपको काम करेगा तो कौन सी योजना में आपको लाभ होगा, कौन सी योजना में आपको लाभ नहीं होगा, हम आपको पहले ही बता देते हैं। लेकिन इस साइट से आप आवेदन करते हैं तो हम इस बात को गारंटी देते हैं कि आने वाले दिन में आपको जो होती है जरूर से जरूर आपको फायदा मिलेगा। इसमें जो कि दो लाख रुपए तक का बीमा आपको कवर लिया जाएगा। अगर आपको ऑन टाइम मृत्यु हो जाता है तो दो लाख रुपए आपको परिवार को मिलेगा। अगर आप अस्थायी जो कि विकलांग हो जाते हैं तो एक लाख रुपए इसमें बीमा दिया जाएगा। वीडियो संबंधित किसी भी तरीका का आपको प्रश्न है तो कमेंट करिए, मैं इसका जरूर रिप्लाई करूंगा। मैं हूं Raj Sharma, फिर मिलता नए नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।